लेटेस्ट नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें गिलोय के बेल का हर एक पार्ट सहत के लिए खाप अच्छा माना जाता है इसकी पत्यों में केल्सियम, प्रोटीन, पासपोरस पड़याब रूप में पाया जाता है इसके साथ ही इसकी साकाओं में स्टार्च की भी अच्छे मातरा होती है कहीं बिमार्यों को ठीक करने के लिए गिलोय का इस्तिमाल किया जाता है इससे एक बेत्री जूस तयार किया जाता है गिलोय के जूस से इम्नियून सिस्टम बुष्ट होता है जो कहीं बिमार्यों से हमारी रक्सा करता है चलिए गिलोय के जूस से होने वाले जबर्दस्ट फायदों को विस्तार से जानते है इन फायदों को जानने के लिए वीडियो अंतक जरूर देगे क्योंकि संपूर्ण ग्यानी हमेशा फायदिमन होता है गिलोय का जूस खोन की कमी को भी दूर करता है जी हाँ दोस्तों गिलोय सरीर की रोप परदेलोग समता को बढ़ाता है और सरीर में खोन की कमी को दूर करता है इसके लिए परति दिन सुबर साम गिलोय का रस घी या सवध मिलाकर सेउन करने से सरीर में खोन की कमी दूर होती है डाइबडिज के रोगयों के लिए गिलोय का जूस काफी पायदिमन होता है जी हाँ दोस्तों गिलोई में हैफो गुलाइसरिक तत्तू पाई जाते हैं जो टैप टू डैपटीज के रोगयों गले काभी अच्छा माना जाता है सरीर में सूगर लेवल अधिक होने पर ये तत्तू उसे कंट्रोल करने में हमारी मदद करता है गिलोई का जूस पाजन सकती के लिए भी लापकरी होता है जी हाँ दोस्तों गिलोई के रस में सद मिलाकर से उन करने से पेट से समदित सभी रोग ठीक हो जाते हैं इसके साथ ही आप गिलोई और सतावरी को साथ पीस कर एक ग्लास पानी में मिलाकर पकाएं जब उबालकर आदा आदा रज आए तो इस काड़े को सुबह साम पी है गिलोई का जूस इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करता है जी हाँ दोस्तों अगर आप रोजाना गिलोई के जूस का से उन करते हैं तो इससे इम्यून सिस्टम बूस्ट होता है दुनिया बर में कोरोना वाइरस का कहर है जिन लोगों की रोग पड़े रोज़ाद समता कमजूर होती है वे कोरोना एक चपेट में जल्दी आ जाते हैं इसलिए अगर आपका रोग पड़े रोज़ाद समता कमजूर है तो रोज़ाना एक ग्लास गिलोग का जूस भी है गिलोग का सेओन पीलिया रोग में भी बहुत फाइदिमन्थ होता है जी हाँ दोस्तों इसके लिए गिलोग का एक चमजूर काले मीट अतवर त्रिपला का एक चमजूर सवद में मिलाकर चाड़ने से पीलिया रोग में लाफ होता है या फिर गिलोय के पत्तों को पीस कर उसका रस निकाल ले एक चमज रस को एक ग्लास मट्टे में मिलाकर सुबह सुबह पीने से पीलिया ठीक हो जाता है गिलोय का जूस पीने से जलन भी दूर होती है जी हाँ दोस्तों अगर आपके पेरों में जलन होती है और बहुत उपएक करने के बाद भी आपको कोई फायदा नहीं हो रहा है तो आप गिलों का इस्तमाल कर सकते हैं इसके लिए गिलों के रसको नेम के पत्ते और आउले के साथ मिलाकर काड़ा बना ले परते दिन दो से तीन बार इस काड़े का से उनकरने से हाथ पेरों और सरी की जलन दूर हो जाती है